प्रति दिन हम आपके लिए लेकर के आते हैं एक नई समस्या और उसका नया योगमय समाधान आप से हमें निरंतर feedback मिलते रहते हैं आप अपनी परिशानियां हमें भेजते रहते हैं और हम उन परिशानियों का समाधान उन समस्याओं का समाधान योग नमस्कार के माध्यम से आपके घर तक आपके mobile तक लेकर करके आते हैं आज हम बात करें मूँ के चालों की मूँ के चाले सुनने में लगता है कि कोई बड़ी चीज नहीं है पर जिनको होते हैं वो जानते हैं कि वो कितने कश्ट दायक होते हैं मूँ के चालों के अनेक अनेक रीजन्स होते हैं कई बार पेट की गरबडी से ये हो जाता है, कई बार कुछ लोगों को जूटा खाने से हो जाता है, अनहाइजनी कंडिशन्स में बना हुआ खाने से हो जाता है, लेकिन कारण जो भी हो निवारे निश्चित रूप से योग में छिपा है, मैं आज आपको बताऊंगी कुछ बहुत ही सुगम सी योग किक्रियाएं, जिनका नियमित अभ्यास करके आप मूँ के चालों को गुडबाई कह सकते हैं, साथ में ही कुछ ऐसे भारत योग नुस्खे जो आपकी ही रसोई में हैं, बस आपको उनका ज्यान नहीं है, वो नुस्खे क्या है और वो योग अभ् तर शीतलता लाता है, और खास्तोर पर इस समय जब वैदर चेंज हो रहा है, मौसम बदल रहा है, तो आपको इस प्राणयाम को करने की और भी जादा आवश्यकता है, शीतली प्राणयाम का यदि आप अभ्यास करेंगे, तो मूँ के अंदर जो चाले हैं, उनके कारण होने लेंगे और हाथों को ग्यान मुद्रा में ले करके, अपने हाथों को चिका देंगे अपने घुचनों पर, ये ध्यान रहे कि मुद्रा जब भी हम करते हैं, तो palms facing towards sky, हथेलिया हमेशा आकाश की और रुख करी हुई रहेंगे, जमीन की तरफ रुख की हुई नहीं रहेंग इसी से सास को भीतर खीचना है, जब आप सास को भीतर खीचेंगे तो आपको जैसी आवाज ध्वाइनी भी सुनाई देगी और आपको cooling sensation फील होगा अपने पूरे मूँ के अंदर, अपने gums पर, अपनी टंग पर, उस cooling sensation को अनुभफ करना है मूँ बन करना और नाक सी सास छोड़ देना, अच्छे से देखिए इसको, ऐसा आपको पांच से दस बार कम से कम करना है, नेमित रूप से इसका अभ्यास करें, आप देखेंगे कि छालों के समस्या अब दूर होने लगेगी, जाने से पहले हमारे भारत योग के कुछ नु तो एक काम आप जरूर करें, आप शेहद ले लीजिए और शेहद में थोड़ा सा मुलैठी का पाउडर में ला लीजिए, इस मिक्स्चर को अच्छे से मिक्स करें, और जहां जहां आपकी मूँ के अंदर छाले हैं, वहां वहां उसे एपलाई करें, और फिर सिंक में जाकर या वाश विसिन में जाकर के अपने मूँ को ऐसे खोल लीजिए, इस तरह से, जब आप मूँ को खोलेंगे तो आपकी लार टपकनी शुरू हो जाएगी, थोड़े दिर ऐसे ही रुकिए, लेट फ्लो आउट, उसको बाहर जाने दीजिए, आप देखेंगे कि यह ऐसा नु तो वो addictive होती है, उनका bad effect होता है, लेकिन अगर हम उने medicine की तरह use करते हैं, तो उनके amazing effects होते हैं, फिर चाहे वो चाय है, जो आप घर पर पीते हैं, उसको भी अगर हम दवाई की तरह इस्तेमाल करें, तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर हमें उसका चसका लग जाए, उसक उसको लगा छोड़ दीजिए, रात को सोने से पहले ऐसा करेंगे, तो overnight को लगा रहेगा, आप देखेंगे कि ये दो ऐसे नुस्खे हैं, जो आपको छालों की समस्या में बहुत बहुत लाबकारी होंगे, ये तो हुआ इनका तुरंत इलाज, लेकिन हमें सिर्फ सदन रिल भोजन से भी दूर रहेंगे, यानि कि आपको सात्विक भोजन लेना है, और ऐसा भोजन, क्योंकि जैसा खाए अन, वैसा होए मन, वैसा होए तन, वैसा होए जीवन, तो ये बहुत आवश्यक है कि आप अपने भोजन को चेक करें, आप अपने शरीर के वीतर क्या डाल रह हमारा कारक्रम नेमित रूप से देखते रहें, योगी बने, उपयोगी बने खार को तो, आपने ψ नेमित बय्दते आप अपने डियोड को बने विजजा, वहँत रहें झाल लिबादा जीवन, नेमित रहें, वैसा है इन अपने कम खारो Темकर्न आपणेСवरों को उई एमक्रेश,क्या कर्यों क Ehud, एम उई लेगे आपकते है